नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, एक बार फिर से स्वागत है the India news के अंदर। दोस्तों लेकर आ चुके हैं आज का महा opinion poll जो कि lok sabha के ऊपर निकल कर आ रहे हैं। दोस्तों आने वाले समय में यानी कि 2024 में कौन बनेगा अगला मुख्यमंत्री, यानी कि केंद्र में किसका होगा राज। दोस्तों आप सभी को बता दें कि lok sabha का महा opinion poll पिछले वीडियो में काफी सारे ढेर सारे कमेंट्स आए, उनको देखते हुए राहुल एंड मोदी के ऊपर उसी को देखते हुए एक opinion poll हमने तैयार कर दिया है। दोस्तों आप सभी को बताने वाले हैं कि lok sabha में अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। आखिरकार दोस्तों जानेंगे हम तमाम जानकारी इस वीडियो के अंदर। उससे पहले आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको मिल जाएगी पूरी जानकारी। दोस्तों आपको बता दें कि लगातार 10 साल से राज करने वाली मोदी सरकार अपनी जड़ें मजबूत कर चुकी है केंद्र के अंदर, और दोस्तों दावा कर रही है कि इस बार भी अपनी सरकार बनाकर 15 साल के लिए अपनी सरकार को फिक्स करेगी। वही दोस्तों मोदी सरकार के खिलाफ खड़े राहुल गांधी, उन्होंने कहा है कि इस बार BJP की जड़ें उखाड़ फेंकेंगे और एक बार अपनी सरकार बनाकर एक नया इतिहास रचेंगे और दोस्तों जनता की सेवा के लिए एक बार फिर से हाजिर होंगे। वहीं ना कहीं ना कहीं मोदी सरकार भी इस बीच राहुल गांधी को ललकारते हुए कहते हैं कि सरकार बनाना कोई मामूली बात नहीं है, सरकार को चलाना भी चाहिए। आखिरकार दोस्तों हम आपको बता दें कि दोनों पार्टियां ही काफी भारी खेमे से हैं और दोस्तों दोनों ही पार्टियां प्रधानमंत्री बनने का दम रखती हैं। दोस्तों आप सभी को बता दें कि राहुल गांधी और Narendra Modi का छत्तीस का आंकड़ा है। इसको देखते हुए राहुल गांधी इस बार प्रधानमंत्री Narendra Modi के ऊपर अच्छा खासा निशाना साधने की कोशिश में है। कहीं ना कहीं मोदी की गलतियों को राहुल गांधी पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं ताकि उनको इस बार चुनाव के election में मुद्दा बना सके हैं और अपनी सीट के लिए जगह बना सके। आखिरकार दोस्तों मोदी कुछ ऐसी गलतियां करके राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बनने की वजह बनाएगा या नहीं, आखिरकार दोस्तों ये तो देखना बाकी है। पर दोस्तों इससे पहले आप सभी को इस opinion poll को जान लेना चाहिए ताकि आपको पता चल जाएगा कि इस बार आने वाले lok sabha चुनाव में किसकी बनेगी सरकार, यानी कि अगला प्रधानमंत्री कौन बनेगा, Narendra Modi या राहुल गांधी। और दोस्तों हम इस opinion poll को शुरू करें उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपको इस opinion poll को लेकर कुछ प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में आकर हमें बता सकते हैं और दोस्तों हम आपकी कमेंट का 100% जवाब देंगे ताकि आपको भी पता चल सके कि आखिरकार किसकी बनेगी सरकार। और दोस्तों इस opinion poll से आप कितना शो हैं, क्या opinion poll से आप सहमत हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में आकर जरूर बताइएगा। और दोस्तों आपके हिसाब से इस बार प्रधानमंत्री कौन बनेगा, हमें कमेंट बॉक्स में आकर अपना opinion poll जरूर दीजिएगा ताकि हमें पता चल सके कि जनता किसको चाहती है। दोस्तों आपका एक एक कमेंट हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है ताकि आप कमेंट करोगे तो हम आपकी कमेंट का दोबारा रिप्लाई जरूर करेंगे। और दोस्तों आप इस वीडियो को छोटा सा लाइक भी कर दीजिएगा क्योंकि दोस्तों आपका एक लाइक ही हमारे लिए बहुत काफी है और इस वीडियो को बनाने में लगती है घंटों की मेहनत, तो एक लाइक बनता है। और दोस्तों आप हमारे चैनल the India news पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो नीचे लाल बटन दे रखा है उसे दबा के सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर ले। दोस्तों ऐसे में आपको opinion poll की तमाम जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी, चुनाव प्रचार की हर एक तमाम अपडेट। वही दोस्तों करते हैं lok sabha चुनाव की इस opinion poll को शुरू, राहुल वर्सेस modi. यहाँ पर दोस्तों बिहार की 40 सीटों के बारे में बात की जाए तो एनडीए के खाते में 25 तो यूपीए खाते में चार, अन्य खाते में 11। वही दोस्तों पश्चिम बंगाल की बयालीस सीटों के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में अट्ठाईस तो यूपीए खाते में छह और अन्य खाते में आठ सीटें जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों राजस्थान की पच्चीस सीटों के बारे में बात की जाए तो एनडीए के खाते में उन्नीस तो यूपीए खाते में पांच और अन्य खाते में एक सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों lok sabha की अब तक की एक सौ सात सीटों में से एनडीए खाते में बहत्तर तो यूपीए खाते में पंद्रह, अन्य खाते में बीस सीट जाती हुई नजर आ रही है। दोस्तों इसी के साथ अगले राज्य के बारे में बात की जाए तो हरियाणा की दस सीटों में से एनडीए खाते में एक, यूपीए खाते में आठ और अन्य खाते में एक सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों तमिलनाडु की उनचालीस सीटों में से एनडीए खाते में पांच तो यूपीए खाते में तीन और अन्य खाते में इकतीस सीट जाती हुई नजर आ रही है। दोस्तों इसी के साथ दादरा एंड नगर हवेली की एक सीट के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में जीरो, यूपीए खाते में एक सीट और अन्य खाते में जीरो सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों lok sabha की पांच सौ तिरालीस सीटों में से एक सौ सत्तावन सीटों के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में अठहत्तर तो यूपीए खाते में सत्ताईस और अन्य खाते में बावन सीट जाती हुई नजर आ रही है। दोस्तों इसी के साथ अगले राज्य के बारे में बात की जाए तो महाराष्ट्र की अड़चास सीटों में से एनडीए खाते में तीस तो यूपीए खाते में पांच और अन्य खाते में तेरह सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों सिक्किम की एक सीट के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में जीरो तो यूपीए खाते में एक सीट जाती हुई नजर आ रही है और अन्य खाते में जीरो सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों ओडिशा की इक्कीस सीटों में से एनडीए खाते में पंद्रह तो यूपीए खाते में चार और अन्य खाते में दो सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों lok sabha की दो सौ सत्ताईस सीटों में से एनडीए खाते में एक सौ तेईस तो यूपीए खाते में सैंतीस, अन्य खाते में सत्तासठ सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों इसी के साथ अगले राज्य के बारे में बात की जाए तो दमन और दीव की एक सीट के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में एक ही एक सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही अन्य और यूपीए खाते में जीरो जीरो सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों चंडीगढ़ की एक सीट के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में जीरो तो यूपीए खाते में एक और अन्य खाते में जीरो सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों मणिपुर की दो सीटों के बारे में बात की जाए तो दो में से एनडीए के एक तो यूपीए को एक और अन्य खाते में जीरो सीट जाती हुई नजर आ रही है। दोस्तों lok sabha की दो सौ इकतीस सीटों में से एनडीए को एक सौ पच्चीस तो यूपीए को उनचालीस, अन्य खाते में सत्ताईस सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों इसी के साथ अगले जिले के बारे में बात की जाए तो लक्षद्वीप की एक सीट के बारे में बात की जाए तो एक की एक सीट एनडीए खाते में जाती हुई नजर आ रही है। वही यूपीए और अन्य के खाते में जीरो जीरो सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों आंध्र प्रदेश की पच्चीस सीटों में से एनडीए को पंद्रह तो यूपीए को दो और अन्य के खाते में एक सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों गोवा की दो सीटों में से दोनों पार्टियों को एक एक सीट जाती हुई नजर आ रही है और अन्य खाते में जीरो सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। वही दोस्तों lok sabha की दो सौ उनसाठ सीटों के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में एक सौ बयालीस तो यूपीए खाते में सिर्फ बयालीस और अन्य खाते में पिचहत्तर सीट जाती हुई नजर आ रही है। दोस्तों इसी के साथ अगले जिले के बारे में बात की जाए तो दिल्ली की सात सीटों के बारे में बात है, सात में से एनडीए खाते में तीन तो यूपीए खाते में जीरो और अन्य खाते में चार सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों त्रिपुरा की दो सीटों के बारे में बात करें, दो की दो सीटें यूपीए खाते में जाती हुई नजर आए तो वही एनडीए और अन्य खाते में जीरो जीरो सीट जाती हुई नजर आ रही है। हिमाचल प्रदेश की चार सीटों के बारे में बात की, चार में से एनडीए खाते में तीन तो यूपीए खाते में एक और अन्य खाते में जीरो सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों lok sabha की दो सौ बहत्तर सीटों में से एनडीए खाते में एक सौ अड़चास तो यूपीए खाते में पैंतालीस और अन्य खाते में उन्यासी सीट जाती हुई नज़र आ रही है। वही दोस्तों, इसी के साथ अगले ज़िले के बारे में बात की जाए तो यूपी की, यानी कि उत्तर प्रदेश सबसे बड़े तो पचास सीटें एनडीए खाते में जाती हुई नज़र आ रही तो यूपीए खाते में सात और अन्य खाते में तेईस सीट जाती हुई नज़र आ रही है। दोस्तों, इसी के साथ पांडिचेरी की एक सीट के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में ज़ीरो तो यूपीए खाते में एक और अन्य खाते में ज़ीरो सीट जाती हुई नज़र आ रही है। वही दोस्तों, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड की एक सीट के बारे में बात की जाए तो एक की एक सीट एनडीए खाते में जाती हुई नज़र आ रही है। वही दोस्तों, यूपी और अन्य खाते में ज़ीरो ज़ीरो सीट जाती हुई नज़र आ रही है। वही दोस्तों, lok sabha की तीन सौ चौपन सीटों में से एनडीए खाते में एक सौ निन्यानवे तो यूपीए खाते में तिरपन और अन्य खाते में एक सौ दो सीट जाती हुई नज़र आ रही है। वही दोस्तों, इसी के साथ अगले ज़िले के बारे में बात की जाए तो असम की चौदह सीटों के बारे में बात की चौदह में से एनडीए को ग्यारह तो यूपीए को तीन और अन्य खाते में ज़ीरो सीट जाती हुई नज़र आ रही है। वही दोस्तों, केरल की बीस सीटों के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में तीन तो यूपीए खाते में पंद्रह और अन्य खाते में दो सीट जाती हुई नज़र आ रही है। वही दोस्तों, आंध्र प्रदेश की उनतीस सीटों के बारे में बात की तो एनडीए खाते में पच्चीस तो यूपीए खाते में तीन और अन्य खाते में एक सीट जाती हुई नज़र आ रही है। वही दोस्तों, lok sabha की चार सौ सत्रह सीटों में से एनडीए खाते में दो सौ अड़तीस तो यूपीए खाते में चौहत्तर और अन्य खाते में एक सौ पाँच सीट जाती हुई नज़र आ रही है। इसी के साथ दोस्तों, अगले राज्य के बारे में बात की जाए तो नागालैंड की एक सीट के बारे में तो एक की एक सीट यूपीए खाते में जाती हुई नज़र आ रही है, वही एनडीए और अन्य खाते में ज़ीरो ज़ीरो सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। वही दोस्तों, पंजाब की तेरह सीटों के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में दो तो यूपीए खाते में नौ और अन्य खाते में दो सीट जाती हुई नज़र आ रही है। वही दोस्तों, कर्नाटका की अट्ठाईस सीटों के बारे में बात की जाए तो अट्ठाईस में से एनडीए को आठ तो यूपीए को पांच और अन्य खाते में पंद्रह सीट जाती हुई नज़र आ रही है। वही दोस्तों, lok sabha की चार सौ उनसाठ सीटों के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में दो सौ अड़चास, यूपीए खाते में एटी नाइन, वही अन्य खाते में एक सौ बाईस सीटें जाती हुई नज़र आ रही हैं। वही दोस्तों, इसी के साथ अगले राज्य के बारे में बात की जाए तो मिजोरम की एक सीट के बारे में बात की जाए तो एक की एक सीट एनडीए खाते में जाती हुई नज़र आ रही है। वही दोस्तों, यूपीए और अन्य खाते में ज़ीरो ज़ीरो सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। वही दोस्तों, मेघालय की दो सीटों के बारे में बात की जाए, दो की दो पार्टियों को एक एक सीट जाती हुई नज़र आ रही है। वही अन्य खाते में ज़ीरो सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। वही दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश की दो सीटों के बारे में बात की जाए, दो की दो सीटें यूपीए खाते में जाती हुई नज़र आ रही है। वही दोस्तों, एनडीए और अन्य के खाते में ज़ीरो ज़ीरो सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। वही दोस्तों, lok sabha की चार सौ चौसठ सीटों में से एनडीए खाते में दो सौ पचास तो यूपीए खाते में बानवे और अन्य खाते में एक सौ बाईस सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है। वही दोस्तों, इसी के साथ अगले राज्य के बारे में बात की जाए तो छत्तीसगढ़ की ग्यारह सीटों के बारे में बात की जाए तो ग्यारह में से एनडीए खाते में आठ तो यूपीए खाते में एक और अन्य खाते में दो सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। वही दोस्तों, तेलंगाना की सत्रह सीटों के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में सात तो यूपीए खाते में दो और अन्य खाते में आठ सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। वही दोस्तों, गुजरात की छब्बीस सीटों के बारे में बात की जाए, छब्बीस की छब्बीस सीटें एनडीए खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। वही यूपीए और अन्य खाते में ज़ीरो ज़ीरो सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। वही दोस्तों, lok sabha की पाँच सौ अठारह सीटों में से एनडीए खाते में एक दो सौ बानवे, वही यूपीए खाते में पिचानवे तो अन्य खाते में एक सौ बत्तीस सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। दोस्तों इसी के साथ अगले राज्य के बारे में बात की जाए तो उत्तराखंड की पांच सीटों में से पांच की पांच सीटें एनडीए खाते में जाती हुई दिखाई दे तो यूपीए खाते में जीरो और एनडीए खाते में भी जीरो सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। वही दोस्तों झारखंड की चौदह सीटों के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में दस तो यूपीए खाते में तीन और एनडीए खाते में एक सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। वही दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर की छह सीटों के बारे में बात की जाए तो एनडीए खाते में तीन तो यूपीए खाते में एक और अन्य खाते में एक सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। वही दोस्तों इसी के साथ lok sabha की पांच सीटों के बारे में बात की जाए तो लास्ट एंड फाइनल पांच सीटों में से एनडीए को 309 सीटें, वही दोस्तों यूपीए को पांच में से निन्यानवे सीटें और वही अन्य खाते में पांच में से 135 सीटें। दोस्तों आपको बता दें कि जनता चाहती कि एक बार फिर से Narendra Modi सरकार बने, जो कि पिछली कमेंट के अनुसार बताया जा रहा है कि पांच सीटों में से 309 सीटें मिल सकती हैं एनडीए को, यानी कि BJP को। भाजपा को 309 सीटें के साथ एक बार पूर्ण बहुमत बना सकती है और इतिहास को बदल सकती है। और दोस्तों वही यूपीए के खाते में सिर्फ और सिर्फ पांच सीटों में से निन्यानवे सीटें। दोस्तों देखा जाए तो रिकॉर्ड दर से काफी कम है। वही दोस्तों अन्य खाते में 135 सीटें जो अपना अपना बहुमत बनाकर अपनी अपनी जगह पर स्थिर हो सकती हैं। वही दोस्तों देखा जाए तो Narendra Modi एक बार सरकार बनाने के लिए तैयार हैं और वहीं राहुल गांधी की एक बार फिर से सरकार गिर सकती है और तीसरी बार सरकार गिराने के साथ और Narendra Modi अपनी सरकार बनाकर पूर्ण बहुमत के साथ इतिहास को बदल सकते हैं। दोस्तों इस opinion poll के बारे में आपका क्या ख्याल है? क्या 309 सीटों के साथ Narendra Modi अपनी सरकार बना पाएंगे या राहुल गांधी इस बार बाजी मारेंगे या कोई अन्य पार्टी? दोस्तों इस बारे में आपका क्या ख्याल है हमें कमेंट बॉक्स में आकर जरूर बताइएगा। आप अपनी राय भी रखेगा और अपना opinion poll हमें भी बताइएगा ताकि हमें पता चल सके कि भारत में कौन से लोकप्रिय मंत्री को चुना जाता है। और दोस्तों आपको बता दें कि आप भी lok sabha के जनता सर्वे का हिस्सा बनना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में आकर आप अपनी पार्टी को सपोर्ट करने के लिए आप कौन से राज्य, जिले, शहर से हैं वो लिखकर और अपनी पार्टी का नाम लिखकर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और आपकी पार्टी को कितनी सीटें मिल सकती है यह भी जरूर बता दीजिएगा। वही दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को छोटा सा लाइक कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों वीडियो को बनाने में लगती है घंटों की मेहनत और इस मेहनत के लिए आपका एक छोटा सा लाइक हमारे लिए बहुत है। वही दोस्तों आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए। दोस्तों नेक्स्ट opinion poll भी आपको इसी चैनल के माध्यम से मिलने वाला है। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।